शॉच्राब जो कि दोस्तों मैं आपका अपना दिपू भाई और आज मैं आपको यह भ्लोग दिखा रहा हूं ग्रामिकर नौला और ग्रामिक आथ का मैख्थ हन् क्राम हाट का सिवाल है तो यह चीजे में आपको आज इस ब्लॉग में दिखा रहा हूं तो आपको कैसा लगेगा यह ब्लॉग मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा और आगे मैं और भी अपने इस ब्लॉग में सुधार लाओं ताकि आपको कैसे कैसे चीजे देखनी है औ और तो दगडियों स्टार्ट करते हैं अग्या इस टीम हमारी चल दी है बंबी चल दी ओमेज चंजै जा रहा है हमून को पकाड़ रखा है यह यह पी ने हमूं को दोनुन ने दूसरे को पकाड़ रखा है आमा बाई तो हम चल दी है अब ग्राम हाटके नॉले की तरफ को यह देखिए मैंने पहले के व्लॉग में दिखाया होगा पापा की गार्डिनिंग कितनी सुंदर गार्डिनिंग हो रही कि पापा की यह देखिए तो हम रास्ता यही है इस रास्ते से हम गए थे तो अगर चल रहे हम प्रास्ता बहुत देंजर वाला है हम खत्रों के खिलारी है है कि को आज पकड़ा हुआ है कि धर धर गड़ गड़ गड़े रहे हैं तो अब जा रहे हैं नहों की तरफ को और आज का मैंने आपको बता दिया पहले कि यह व्लॉग ग्राम हाट का नहों माई थान और शिवाले इसमें हम दिखाएंगे आप लोगों को हम भी दर्शन करेंगे वह नात के और मातरानी के और साथ साथ अपने दगड़ियों को भी दिख कराएंगे दर्शन दगड़ियों चल दिये हम आगे को देखो आज अल घर पानी तु जबरदस्त हो रहा कि उस ना मतला अज द्यूआ ना भी आसता आ लागमा की द्यूआ आला आज ले मुझे बाधाव दूलन लागमी आज ले तो अ मत देखो मुसाम आज जबरदस्त हो और यह देखो बाधा दिखा में मातूं अकास में तो है तो अब हम पहुँंच गए है मंडाव वाक यह दिगरी आपको आगे में आपको दिखा रहा हूं मंडाव वाक है सहले में एक बिल्ग में पहले बी यह दिखाया हूग आप लोगों आगर रहे गया होगा तो वह देख सकता है यह मंदाओ वाख है वहाँ पदानुगाख है वह मैं बोल लिए पदानुगाख है यह देखो कहना जा रहे हैं बढ़िया इधर बच्चे साम के टांक गेम खेलने अपना गेम खेलने तो यह देखो प्रबॉल टीम लगी हुई अपने बेरी गुड अरे क्या वाद है जबरदस्त इनकी यह हम आगे को बढ़ रहे हैं कि अधर में कई बार में जादे तर अपने वीडियो में पुराने मकानों को दिखाता आया हूं यह देखिए किना सुंदर मकान बनाया हुआ है और इसकी जो कलाकर्ती बनाए गए देवी में खड़िकियों में बहुत जोड़दार इसके समार देखो कितने अच्छे बना र कि यह देखो कितना सुंदर आगन है लेकिन क्या पलायन ने लोगों को मजबूर कर दिया घरों को छोड़ने में इतना अच्छा सुंदर मकान था है बीबी सुंदर ही है कोई डाउट नहीं है इसमें यह देखिए अब हम आगे को पहुंच गए है गाउं की संदृता दिख पिए ये देखो और यहां कफ़्यार भी हो रहे हैं को जूंग करके दिखा रहा है हो तो धिके ऑक्ते फोसली बीबेगं और तो आचिओ तो अच्छा है गाव मंगठेल हो रहे हैं हैं आभे यह हम अब निकल ले निकल लाएं यह देखो यह ग्राम प्रधान किरन देवी महिला जागुरुकता बहुत जरूरी है पाहडों में और जब महिला जागुरुक होती है तो बहुत अच्छे काम करती है यहां पर ग्राम प्रधान किरन देवी ने बहुत अच्छा काम किया यह तो अभी आम नहों को जा रहे हैं नीचे नहों दिखाता हुआ आपको आगे हम नहों के किनारे पहुच चुके हैं यह देखे सामने नहों दिख रहा है जगड़े कितना मतलब यह देखो ग्राम पर्धान दोरा कांग किया गया बहुत जुबरतस्त प्लेटेश यह राश्ता पनाया गया इतना अच्छा कि तारीफे कावील है यहां की ग्राम बर्धान बहुत अच्छा काम किया है इन्होंने और यह देखो जब मैं पहले आया था इधर तो राश्ता थोड़ा सा था दिक्कत वाला यहां देखे कितना यह पत्थर देखिए किता बड़ा है यह देख है यह दा है यह है यह दो हो घंट शूर्ण पोखो दॉइड 10 घ्रव अंड इक यह दिया घ्लक्रती है यह दिखाता हूं में ऐसे पत्तर को क finest के दिला ईतना इस वि ए सामने अचाल उड़ा सरे यह दोता है और यह 7 अउप जाता क्चा गया है इससके इसको अंश्कों नहों यहां पर यह पर पानी आगे इद्धर में नहां दिखाता हूं यह यह करीबन कितने शाल पुराना हो गाई लगभाग लगभाग फित्रों की आमाना देद लगभा होगा हजारॉ इद नहीं बता सकता कि तो तक क्योंकि हमारे साद को भुजुर्ग नहीं है और यह तब मैं सभी से अपील करूँगा कि जो भी है जिस गावं में नहों है किरिप्या करके अपने नहों को सही से मेंटेन रखें ये पानी का बहुत अच्छा स्रोत है और ये देखिए मैं अपनी टीम से बोलूँगा कोई इधार मोबाइल के टॉर्ट मारेगा अदर मैंने आपको ये देखिए नहों में कितना पानी है पुरा भरा पड़ा है नहों ये देखो कितना जवर्दस लिग रहा है पानी से ये फुल लेविल को तो नहों को सुरक्षित रखना बहुत जरूरी है और यहां की जो दिवाल है कितने अच्छी तरीके से बनाएगे और उपर क है ये देखिए इतना अच्छा तरीके से ये बिशन भापान के लेटे है ये दिखाराओं को ये देखिए तो ये अभी साम का टाइम है फिर भी मेरी फ्ल जॉमिंग है इसमे फॉन में ही तो कितना अच्छा यहां पर दिखाए गया है वहाँ पूरानी है और इसके अगर मि एक दूसरे भी है यहापन हो भी खाता आपको इधर यह देखिए यह भी बहुत प्राणा नहा है यह देखिए यह थोड़ा मेंटेन कम लाग रहा है मेरेको बट बहुत अच्छी तरह बनाए गया यही यहां चे देखां साजू दगडियों यह देखो दगडियों यह दोहर आपनी जो मेरी मात्र भासा है यह कमावनी उसको भी यूज करूँगा ताकि मेरे जो भाही लोग है उनको भी अच्छा लगे कि अपनी लेंगेज भी यूज करी गई है और साथ-साथ में हिंदी में भी आपको बता रहा हूं यह जो नहाच हो यह पुराण नहाच सो बहु में बानी यह इस तरह काली जा लग रहा यह घ्ली पानी है मतब तो तो यह अच्छा अब काद़ भी है ओ माइग और यह देखो यह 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 एक फटी यह है वाइण यह देखो क्का खतरनाग है तो यह यह दिस्कबरी काला चीज थी जो मैंने आपको दिखाई तो मैं आगे आपको उपर दिखाऊंगा एक मिनट यह यहांचे देखो किना अच्छा सुन्दर रास्ता दिखा रहा हूं आपको सामने तक यह देखो बहुत अच्छा विकास किया गया है गराम प्रधान द्वारा इधर और आगे अब मैं अब हम उपर को जा रहे हैं माहिधान की तरफ को कि उपर माहिधान और उस्वालए तो संबने उपर है जा रहे हैं जेदेखिए अ हापि को मत पर अपूछ पोथा है जूँस बोल रहे हैं । यह सिवाला आगया है प्युजे πेंन हॆ पहंच कोरो थाविकान की पहुत खांग देखोंच है औरुस्त यह भूड़ाउ ai मैं यह शिवाला है जय भोलेनात ओम नमस्षिवाय यह देखिए इतना सुन्दर है हरहर महादेव की तो दगड़ियों यह आपन शिवाला चो इदेवा कतो भोलवने रहो वते बढ़िया हरहर महादेव यह मैंने आपको शिवाला की परक्रिमा करवाई तो यह है हाड़दाउं का देखिए वाल है हरहर महादेव यह देखिए और यहां से मैं तो ड़्यां दर दिखा रहा हूं यह जैब अले आट की हरहर महादेव देखो कितना संदर वजनाथ के दर है इवह नहीं जुट खरवन भलेनात का गो पोटेंग करपा बनाये रखें सभी भक्तों पे हरहर तो दगडिया अब हम निकल रहे हैं माही थान के लिए सामने है माही थान को दिगरा है वहां तो अब माही थान को जा रहे हैं यह देखिए अब हम चले माही थान के लिए यह दोस्तों यह है मातारानी के दरभार का रास्ता अब माही थान जा रहे हैं तो अब ही आजकल बारि यह राश्ते बहुत अच्छा बना दिये गए हैं अब गराम परधान तारीफ के काविल हैं यहां के अब ओके मम्मी गह रही है हाड के नेगी जी ने अपने पैंसे बनाया है प्रफशनली बहुत अच्छा कंट्रिबूट किया है यह देखो तो दगडियों यह हम मातरानी के दरवार में पहुंच गए है हाड गाउं की और सामने का आपको अधबुत नजारा दिखा रहा हूं यह देखिए कितना सुन्दर और सुशील नजारा है यहां से वाह यह हाड गाउं में आप कभी चकोटिया घुमने आएं तो मातरानी के दर चोटा सा और इससे बहुत अची ठंडाई यहां पर महसूस हो रही है कितल सितल हवा चल लिए बहुत अच्छी और रास्ता तो नेगी जी द्वारा बनाया गया है बहुत संदर रास्ता बनाया है और यह अम्रूत के पेड़ भी धर लगाए गये हैं तो इसके बारे में मैं कुछ मम्मी से बोलूगा कि आप बताओ अपने यहां के बारे में थोड़ा बहुत बताओ मम्मी अच्या और बस और यह रास्ता नेगी तो लेके को नाया है तो यह देखिए कितना अच्छा कर रखा है गांवालों ने बहुत के पेड़ लगाए यहां फल्कूर्ट के पेड़ दिखा रहा हूं कि देखो अब यह अपनी ओल्ड एज में पहुंच चुका है पेड़ इसलिए इसका जड़ गया है पत्ते जड़ गए ज्यादा और नहीं तो यह भरा घना घना रहता था जब हम पेशली बार आया थे तो और यहां पर यह सणी मंदीर है जो मैं आ यहां पर और सामने देखो चोटा सा कुछ कारेला और बना रखा है तो यह माताराणी का मंदीर है अब हम उपर को चल ले है तो यह है बहुत सुन्दर और बहुत अच्छी जगहा है यह है माई थान तो यह देखो कितना बहुत अच्छा काम किया गया है हाट यहां के लोगों ने बहुत अच्छा साथ शुत्रा और बहुत मतलब अच्छी जगह बनाई है यह कितना अच्छा प्रांगन है यहां बैची होती है यह देखो इसकी पेड़ के आपको गोलाई से पता चाल लगा कि यह पेड़ कितना पुराना है इतना वर्ष पुराना हो गए बेड़ यह देखे तो यह हो गया मातरानी का दर्वार यह देखो जैमा भागोती देवी पूजी पत कवल तुम्हारे सुन नर्मुनी जन होई सुखारे जैमातरानी की कितना अच्छा अर्पन बनाए गए हैं आपर यह अर्पन है जो उत्राखंड की सस्कृति को दिखाता है अर्पन यहां के जैमातरानी यह मातरानी का दर्वार है जैमा भागोनी यह ठीक है इससे में कर दो ना हूँ निकर जैमातरानी तो यह माई ठान अर्गाउं अब मैं आगे यहां का द्रिशी दिखाता हूँ आपको निमने कर दिया है में एक छोटी शी प्रक्रिमा का करातम आपको मातरानी के दर्वार की यह देखिए यहां पर भंडारे के लिए बनाया गया है यहां पर भंडारा जब होता है तो भंडारे की ब्यास्ता की जाती यह इसमें बहुत अच्छा है यहां पर तो दोस्तो यह था हमारा जो व्लॉग इसमें हमने आपको हाडगाओं का मातरानी का दर्वार दिखाया तो आपको कैसा लगाए वडॉग आप हमें अपने कमेंट द्वार बताईए और आपको अच्छा लगे तो सब्सकाइब किजिए और लाइक कीजिए और ज्यादा शेयर कीजिए ताकि यह दर्शन मातारानी के दर्शन सभी लोग कर सकें और सभी के उपर मातारानी कृपा बनी रहे तो दोस्तों इसी के साथ जय उत्राखंड जय दे भूमी